अगर तलाक केस में हुई हल्की सी भी गलती तो पत्नी हड़प लेगी संपत्ति। अगर आप भी तलाक का पिटीशन डाल रहे हैं तो पहले उसको बड़ी बारीकी से लिख लें, बड़ी बारीकी से उसको चेक कर लें। अगर हल्की सी भी चूक मिला या फिर झूठा मुकदमा मिला तो आपकी संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। ऐसा supremecourt का एक ऑर्डर आ चुका है कि अगर कोई भी पति झूठा तलाक का केस लगाता है या जो पिटीशन के अंदर जो चीज लिखी है वो साबित नहीं कर पाता है तो उस पति की संपत्ति का हकदार पत्नी को बना दिया जाएगा और इस केस में तो बना ही दिया गया है। तो ये चीज आपके साथ ना हो तो वो चूक आपसे ना हो जाए। तो कौन सी कौन सी वो चूक है सारी बातें बताता हूँ। ये जजमेंट भी आपको फिर पढ़ के दिखाता हूँ। देखिए, और ये जजमेंट भी आप लोगों को फ्री में मिल जाएगा। कैसे मिलेगा ये भी इसी वीडियो में बताता हूँ। supremecourt का अभी का जजमेंट है अगस्त 2024 का। देखो, पहली चीज बता दी कि अगर कोई भी पति ग्राउंड बनाता है क्रूअल्टी का कि मेरी पत्नी जो है वो मेरे साथ क्रूअल्टी कर रही है जी, क्रूरता कर रही है, इस वजह से मेरे को क्या चाहिए, मेरे को तलाक चाहिए मेरी पत्नी से। तो क्रूअल्टी का जो ग्राउंड लगाया है वो पति को साबित करना पड़ेगा कि मेरे साथ क्रूअल्टी कैसे हो रही है। लेकिन अगर उसका उल्टा पत्नी ने साबित कर दिया कि मैं इसके साथ क्रूअल्टी नहीं कर रही हूं, बल्कि ये क्रूअल्टी जानबूझ के मेरे से करवा रहा है ताकि कोई और ले आए, ये तलाक इसलिए लेना चाहता ताकि मेरे से छुटकारा पा मिल जाए और कोई और इसके आ जाए। अगर ऐसा कोई सबूत दे देती है, यानी कि ये जो क्रूअल्टी जिसने मेरे को दिखाया है, इसने मेरे को प्रवोक करवा के मेरे से क्रूअल्टी करवाई है, मेरे मुंह से चीजें निकलवाई है ताकि मेरे से इनका पीछा छूट जाए, और अगर ऐसा वो साबित कर देती है तो फिर पति को भारी पड़ जाएगा इस जजमेंट के अकॉर्डिंग। और इस केस में तो पूरी प्रॉपर्टी पे कब्जा दे दिया था पत्नी को, ये चीज आपके साथ ना हो जाए। क्योंकि कई बार ये देखा गया है, कई बार क्या होता है शादी के बाद जो होता है पति के पास में और रिश्ते भी आने लग जाते हैं, या फिर पड़ोसी कहने लग जाते हैं, रिश्तेदार कहने लग जाते हैं, अरे ये क्या लड़की पसंद की है, इससे तो अच्छी अच्छी लड़की हम दिलवा देते हैं, हम रिश्ता करवा देते हैं, ये करवा देते हैं। तो कई बार मन में लालच आ जाता है कि इससे पीछा छुटवाएं। या फिर कई बार क्या होता है पति जो है अफेयर में होता है शादी से पहले से और कह नहीं पाता, फिर मन में ये होता है इससे जैसे तैसे पीछा छूट जाए, इससे पीछा छूट गया तो फिर मैं उसको घर पे ले आऊंगा। अगर पत्नी ने ये बातें साबित कर दी ना कि इनके मन में कोई और लड्डू फूट रहा है, मैंने क्रूअल्टी नहीं की है, ये लोग इसको क्रूअल्टी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर वो चीज उल्टा पड़ जाएगा। तो अगर आप क्रूअल्टी को ग्राउंड बना रहे हो तो आपके पास में सॉलिड प्रूफ होना चाहिए, ये चूक मत कर देना। दूसरी चूक ये है, कई बार ग्राउंड बनाते हैं हम सेपरेशन का कि भैया वन ईयर से तो हम अलग हैं, इसलिए क्या करो हमको तलाक दिलवाया जाए, मेरी पत्नी एक साल से मेरे पास में नहीं है, इसलिए मेरा इसके साथ में फिजिकल रिलेशन नहीं बन पाया, और एक साल से मेरा हमदर्द मेरे साथ में नहीं है, तो ये फिर क्या हुआ, क्रूअल्टी हुई। तो हम सेपरेशन टाइम दिखा देते हैं। तो इस सेपरेशन टाइम को भी पति को साबित करना पड़ेगा कि क्या वो एक साल के अंदर उसको लेने गया या फिर नहीं लेने गया। ये तो नहीं कि पत्नी तो चलो नाराज होकर चली गई है, तुम लेने ही नहीं गए, तुम इंतजार कर रहे हो कब एक साल और मैं इसको ग्राउंड बना के अपना divorce फाइल करूं। तो ये चीज भी जो है पति के खिलाफ हो जाएगी अगर आप भी divorce का केस डाल रहे हैं तो। तो आपको ये चीज दिखानी पड़ेगी कि ये जो एक साल का जो सेपरेशन टाइम हुआ ना, इस बीच में मैं इसको लेने भी गया था, मैंने सेक्शन नाइन भी लगाया था, पर ये आई नहीं। यानी कि आपने लाने के लिए क्या क्या तमाम कोशिश की है, ये जिम्मेदारी पति के ऊपर ही है, पत्नी के ऊपर नहीं है। और अगर ये चीज साबित नहीं कर पाया तो फिर वो केस उल्टा पड़ जाएगा जी। ठीक है, तो ये, ये भी होने वाला है। अब ये चीज तो आप लोगों को गलत लग रही होगी कि अच्छा जाए भी वो, नाराज होगी वो जाए, ना आऊंगी ना जाऊंगी ना साथ रहूंगी ना तलाक दूंगी, और पति हर, हर तरीके से पति पिसता नजर आ रहा है।
अगर पति कुछ हल्की सी बात कह दे तो डोमेस्टिक वायलेंस, दहेज मांग लिया, है ना, और अब वो पति लेने नहीं गया तो हर तरीके से एक पति पिसता आ रहा है। वो कहते हैं ना कि एक आदमी जो है ना वो पूरी जिंदगी सब कुछ सही करने में लगा रहता है, और वहीं पे एक लेडीज जो है पूरी जिंदगी सिर्फ खुद को सही साबित करने में लगी रहती है, और यहीं पे आके बात बिगड़ जाती है। तो वो सही सब कुछ सही करने के चक्कर में पिसता रहता है, पिसता रहता है, पिसता रहता है। तीसरी बात और भी भयंकर बता दी, वो ये बता दी कि अगर बच्चे भी हैं, बच्चे हैं और अगर पति ग्राउंड बनाता है कि मेरे बच्चों को मेरे से दूर रखा गया है जी, ये भी एक क्रूअल्टी का ग्राउंड है, मैं बच्चों को दूर रखा गया है। शिखर धवन ने भी यही ग्राउंड बनाया था कि मेरे बच्चों को मेरे से दूर रखा है तो मेरे को divorce दिलवाया जाए। तो फिर ये क्या हो गया, ये बच्चों को दूर रखना भी एक क्रूअल्टी है। लेकिन अब यहाँ पे supremecourt ने कह दिया कि बच्चों को तो दूर रखा है, क्या तू कभी बच्चों से मिलने गया? क्या कभी तूने बच्चे कस्टडी लेने के लिए कोई ऐसी अपील लगाई? क्या तू कभी वहां पे गया इनसे मिलने के लिए? क्या तूने उन बच्चों के लिए कोई खर्चा पानी पहुंचाया? जिन बच्चों की तू केयर कर रहा है, तू केयर करना चाहता है, जिन बच्चों को तू ग्राउंड बना रहा है, क्या उन बच्चों को कभी तूने खर्चा पानी, खाना पीना, कोई ऐसी सुख सुविधा दी भी है, नहीं दी है? भाई चलो पत्नी तो नाराज होकर बच्चों के साथ में लग रह रही है, तो ये भी भांडा किसके ऊपर फूट गया? पति के ऊपर फूट गया। और अगर ये ग्राउंड लगाया है और ये साबित नहीं कर पाया तो फिर वो बात उल्टी पड़ सकती है। इससे भी अलग चीज एक और भयंकर बता दी जो आपको शायद लगे अजीब। अगर लड़के के परिवार वाले ही लड़की का साथ दे रहे हो, <coughs> कई बार ये भी होता है, लड़का तो divorce लेना चाहता है लेकिन लड़के के माँ बाप जो है वो कहते हैं नहीं हम तो इसी को बहू रखना चाहेंगे, हम तेरी नहीं चाहते दूसरी शादी हो। अगर लड़की के, लड़के के परिवार वाले उसके बहू का साथ दे रहे हैं तो फिर वो तलाक तलाक नहीं माना जाएगा और उसके सारे ग्राउंड फेल हो जाएंगे। तो अगर आप भी अपना कोई तलाक का पिटीशन डाल रहे हैं, क्रुएल्टी अगर ग्राउंड बना रहे हैं, तो आपके पास में सॉलिड प्रूफ होना चाहिए। अगर उसने उल्टा यह साबित कर दिया कि ये किसी और के चक्कर में, किसी और को लाने के चक्कर में, मेरे को निकालने के चक्कर में divorce है, तो कोर्ट उस चीज को नहीं मानेगी। सप्रेशन टाइम तभी माना जाएगा जब आप उसको लेने के लिए कोशिश किए, सेक्शन 9 लगाया, ये सारा जजमेंट के अंदर लिख रखा है, मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। फिर बता दिया अगर बच्चों को आप उसने दूर रखा, आप इसको ग्राउंड बना रहे हैं, तो फिर आपको ये चीज दिखानी पड़ेगी कि बच्चों का मैंने वहां बैठे खर्चा दिया या मैं मिलने की कोशिश कर रहा था, मैंने कस्टडी लगाई थी, जो भी चीजें हैं, ठीक है, तब उसको क्रुएल्टी माना जाएगा। और अगर लड़के का परिवार ही इनडायरेक्टली या डायरेक्टली लड़की का साथ दे रहा है, इस केस में लड़के की माँ साथ दे रही थी उस अपनी ही बहू का, दिखा देता हूं आपको। तो अगर आप भी पिटीशन डाल रहे हो तो ये चीज ध्यान में रखें जी। देखिए अब इसके अंदर क्या बता दिया, मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ और ये फ्री मिल जाएगा आपको जजमेंट, supremecourt का जजमेंट है ये, ठीक है। कब का जजमेंट है भाई, कब का जजमेंट है, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, 12 अगस्त 2024 का जजमेंट है जी, ठीक है। चलो अब करते हैं स्टार्ट इस केस को। देखो क्या बता दिया। चलो मैं आपको डायरेक्ट ना मुद्दे पे लेके चलता हूँ। मुद्दा था क्या, ये तो वे तो यही बता रखा है, शादी कब हुई थी, फिर सब पहले टाइम ये ये वो वो, ठीक है।
चलो छठा पॉइंट निकाल लेते हैं जी। पक्षों के विद्वान वकील को सुनने और रिकॉर्ड को देखने के बाद हमें ऐसा लगता है कि न्यायिक प्रणाली अपील करता अपील करता बोले तो लड़की और उसके नाबालिग बच्चे जो कि अब वयस्क हो चुके, यानी कि जब से केस चल रहा था तब तो नाबालिग बच्चे थे, अब वो भी अडल्ट हो गए, ठीक है, क्योंकि शादी जो थी वो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे की शादी थी, के प्रति घोर अन्यायपूर्ण रही है। यानी कि जो पति है, पति ने उल्टा पत्नी और बच्चों के साथ में क्या किया है, अन्यायपूर्ण काम किया है। हम ऐसा इन कारणों से कह रहे हैं कि यह प्रतिवादी ही है जिसने इन सभी वर्षों में अपीलकर्ता के साथ अत्यधिक क्रूरता की है। पति ने क्रूअल्टी के ग्राउंड पे divorce पिटीशन लगाई थी नीचे वाली कोर्ट में, ठीक है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि क्रूरता लड़की ने नहीं, क्रूरता तो तूने ही की है जिसने पिटीशन लगाया है। और कभी भी अपने बेटे के बेहतर भविष्य को सुरक्षित करने के लिए कोई सहायता देने के लिए आगे नहीं आया है। यानी कि जो बच्चे अलग रह रहे हैं उनको सहायता देने के लिए कभी भी वो आगे नहीं आया, कोई ऐसी केयर नहीं है, या उसकी स्कूली शिक्षा के लिए भी कोई भुगतान करने के लिए पेशकश नहीं की गई है। यानी कि जो बच्चे हैं जिनको ऐसे भाई बच्चों के ऊपर अगर कोई ऐसा ग्राउंड लगा भी रहा है तो फिर उन बच्चों से कभी आप मिलने ही नहीं गए, कोई सहायता देने ही नहीं गए, तो फिर क्रूअल्टी तो उनके साथ हुई, तुम्हारे साथ नहीं हुई। प्रतिवादी की अपनी माँ इतने वर्षों से अपनी बहू अपीलकर्ता के साथ रह रही है। प्रतिवादी की जो माँ है, यानी कि पति की जो माँ है, जो सास होगी, वही अपनी बहू के साथ में रह रही है और उसके खिलाफ आगे आई है, अपने ही बेटे के खिलाफ आगे आई है कि मेरे बेटा गलत है, मेरी बहू गलत नहीं है। जिस यांत्रिक तरीके से फैमिली कोर्ट अपीलकर्ता के खिलाफ तलाक के आदेश पारित करता रहा, यानी कि नीचे वाली कोर्ट ने तो तलाक दे दिया था पति को, तभी मैं आपको कह रहा हूँ वो सारी चीजें ना जजमेंट के अंदर आप पढ़ लेना, मैं आपको सिर्फ मेन मेन चीजें पढ़ा देता हूँ। नीचे वाली कोर्ट ने तो पति को तलाक दिया था कि पति के साथ क्रूरता हुई है, पति के बच्चों को दूर रखा तो पति के साथ क्रूरता हुई है, पर सुप्रीम कोर्ट ने उसको उल्ट दिया है। वहां वह न केवल संवेदनशीलता की कमी को दर्शाता है बल्कि अपीलकर्ता के खिलाफ छिपे पूर्वाग्रहण का भी संकेत देता है। अदालतों को प्रतिवादी की सवे से दुष्कर्मों के लिए कोई प्रीमियम नहीं देना चाहिए। विवाह के अपूर्णीय रूप से टूटने का दलदल नहीं हो सकता है। इसका उपयोग उस पार्टी के लाभ के लिए किया जाता है जो वैवाहिक रिश्ते को तोड़ने के लिए पूरी तरह जिम्मेदार है। यानी कि अगर कोई अपने फायदे के लिए divorce चाहता है ना, तो उसको divorce नहीं देना चाहिए। अगर पति चाहता है कि अगर मेरा इससे पीछा छूट गया तो कोई दूसरी ले आऊंगा फटाफट, अगर इससे पीछा छूट गया तो कोई और बड़े घर की लड़की आ जाएगी। तो अगर कोई पार्टी अपने फायदे के लिए divorce चाहती है किससे मेरा पीछा छूटे, यानी कि सामने वाले में कमी नहीं है पर अपने फायदे के लिए चाहती है, तो उसको क्या है, उसको divorce नहीं देना चाहिए, बल्कि इस पूरे मैटर का जिम्मेदारी उसको ठहराना चाहिए। ऐसा मानने के बाद हम इस तथ्य से अनजान नहीं हो सकते कि दोनों पक्ष वर्ष उन्नीस सौ बानवे या उसके बाद से अलग रह रहे हैं। नतीजन हम फैमिली कोर्ट द्वारा दी गई तलाक की डिग्री विवाहित फैसले के निम्नलिखित संशोधनों के साथ सशर्त रूप से बरकरार रखते हैं। मैं प्रतिवादी को निर्देश दिया जाता है कि वह अपीलकर्ता को पहले की भुगतान की गई राशि से 10 लाख रुपए ज्यादा भुगतान करे। यानी कि तलाक तो हम चलो इनका बना देते हैं, लेकिन 10 लाख रुपए और ज्यादा दे, ठीक है। और भुगतान का तलाक पहली डिग्री की तारीख यानी कि 3/8/2006 से 2006 के बाद जो ये पैसा 10 लाख और लगाया ना, इस पे 7% और ब्याज देना पड़ेगा और ब्याज 3 महीने के भीतर किया जाएगा। ब्याज की बकाया राशि का भुगतान 3 समान किस्तों में 6 महीने के भीतर किया जाएगा। सेकंड, अब अपील करता उसकी सास या उसके बेटे द्वारा संयुक्त रूप से कब्जा किया गया घर उनकी विशेष संपत्ति बना रहेगा। अब वो प्रॉपर्टी जो है वो उस बहू की बन चुकी है जो पति अपनी बहू से तलाक लेना चाहता था, और प्रतिवादी का इसमें कोई दावा नहीं होगा और प्रतिवादी को ही घर से निकाल दिया है। यानी कि माँ भी रह गई, बेटा भी रह गया, बहू भी रह गई, तो तलाक किसका हुआ? तलाक तो पति का हुआ। पति पति को निकाल दिया, तू चल इस घर से, बाकी तो सब घर में रह गए। तुझे अगर इनसे सेपरेशन होना है, तुझे अगर तेरे फायदे के लिए तलाक चाहिए तो तू जा, उसको भेज दिया और इनको फैमिली मेंबर बना के सारी प्रॉपर्टी पत्नी को दे दी, तू जा भाई। फिर बताया वह संपत्ति और वह अपील करता और उसके बेटे के शांतिपूर्ण स्वामित्व और स्वामित्व अधिकारों में हस्तक्षेप में नहीं करेगा, ना तो इंटरफेयर करेगा उस प्रॉपर्टी में। यदि प्रतिवादी के पास कोई अन्य अचल संपत्ति है, <clears throat> कोई भी गाड़ी गुड़ी है, तो प्रतिवादी द्वारा स्वामित्व की किसी भी ट्रांसफर के बावजूद पार्टियों के बेटे के पास है उस पर अधिमान्य स्वामित्व अधिकार होगा। यह निर्देश इस कारण से आवश्यक है कि उसे पक्षों के बेटे को अपने स्कूल और उच्च शिक्षा के लिए भरण पोषण और पर्याप्त राशि की मांग करने का एक अपरिहार्य और अपरिवर्तनीय अधिकार है। चूंकि प्रतिवादी इस तरह के दायित्वों का निर्वहन करने में विफल रहा है, इसलिए उक्त संपत्ति पर हमेशा ऐसे दावे के बकाया का पहला अधिमान्य शुल्क माना जाएगा जी। यदि प्रतिवादी ऊपर लगाई गई किसी भी शर्त का पालन करने में विफल रहता है तो पारिवारिक न्यायालय द्वारा दी गई तलाक की डिग्री जैसा कि उच्च न्यायालय द्वारा बरकरार रखी गई है कैंसिल कर दिया जाएगा। यानी कि अगर पति ने प्रॉपर्टी में इंटरफेयर किया, चाहे प्रॉपर्टी चलो या अचल हो, जैसे ही उसने इंटरफेयर किया तो वो तलाक कैंसिल हो जाएगा। तो ये पूरी जीवन की शर्त लगा दी कि भाई चलो तेरे, तेरे को तेरे फायदे के लिए divorce चाहिए तो प्रॉपर्टी में इंटरफेयर मत करना। इस प्रकार यदि प्रतिवादी निर्धारित समय के भीतर अपीलकर्ता को उपरोक्त दी गई राशि का भुगतान करने में विफल रहता है, या फिर वो तो 10 लाख रुपए थे जिसपे 7% ब्याज भी लगाया था, वो भी टाइम पे अगर नहीं दे पाता है तो फिर क्या होगा, उसके खिलाफ में ये क्रिमिनल कार्रवाई करने का निर्देश दे दिया जाएगा जी, ठीक है। और फिर इसको क्या कर दिया, इसका निपटारा कर दिया गया है। और ये कब का जजमेंट है, ये हमारी supremecourt का जजमेंट है। कहाँ गया भाई, कहाँ गया, ठीक है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय, ये हमारी supremecourt का जजमेंट है जी, ठीक है। तो अगर कोई गलत ग्राउंड लगाता है तो खुद फंस सकता है, ग्राउंड, गलत ग्राउंड ना लगाए।
तो उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी इसको लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। और अगर ये जजमेंट आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Karan Tube ऐप का, एंड्रॉयड वालों के लिए भी, आईफोन वालों के लिए भी। जैसे आप इसको इंस्टॉल करेंगे ना, इधर कोने पे आपको थ्री लाइन दिखाई देगी, उस पर जैसे आप क्लिक कर, क्लिक करोगे तो फ्री मटेरियल दिखाई देगा। फ्री मटेरियल पे क्लिक करते ही आपको ये आ जाएगा कि गलत divorce के कारण प्रॉपर्टी हड़प। इसको आप डाउनलोड कर लेना, पढ़ लेना, ठीक है जी। तो thank you, thank you my dear. फिर मिलते हैं किसी कंटेंट के साथ में, उस कंटेंट के साथ में जो आप चाहो और आप क्या चाहते हो। कमेंट बॉक्स खुला है। थैंक यू जी। और मेरे से अगर कोई भी सजेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे लिंक मिल जाएंगे। थैंक यू जी।